हॉलमार्किंग के जरिए तस्करी वाले सोने पर लगाम की तैयारी। एनबीटी न्यूजडेस्कसरकार ने एक अप्रैल से आभूषणों पर छह अंकों के अल्फान्यूमेरिक हॉलमार्क यूनिक आइडिटिफिकेशन HUID नंबर को जरूरी कर दिया है। इकनॉमिक टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक सरकार के इस कदम से ऑर्गनाइज्ड जूलरी ट्रेड में तस्करी वाले सोने की मात्रा में 15 टन की कमी आने की उम्मीद है। इस इंडस्ट्री से जुड़े एग्जीक्यूटिव का अनुमान है कि लगभग 150 टन तस्करी का सोना अनुमान है कि हर साल ग्रे रूट से देश में आता है। जूलर्स का तस्करी कहना है कि HUID की वजह से अब तस्करी किए गए सोने का इस्तेमाल गहने बनाने के लिए नहीं किया सकेगा, क्योंकि HUID की मदद कोई चालान जारी नहीं किया जाता, जूलरी को ट्रेस किया जा सकता चूकि तस्करी किए गए सोने के लिए और इसलिए नए सिस्टम में सोने अल्फान्यूमेरिक हॉलमार्किंग ही मान्य होगी, इसके बिना बिक्री की अनुमति नहीं दी जाएगी। ऑल इंडिया जेम एंड जूलरी डोमेस्टिक काउंसिल के चेयरमैन संयम मेहरा ने कहा, जब तक इंपोर्ट ड्यूटी को कम नहीं किया जाता, देश में तस्करी के जरिए आने वाले सोने को पूरी तरह से रोकना मुश्किल है। इसके अलावा अगर बिस गोल्ड बुलियन की हॉलमार्किंग शुरू करता है, जिसके लिए बातचीत चल रही है, तो अवैध तरीके से सोने का प्रवेश बंद हो जाएगा। लेकिन निश्चित रूप से अनिवार्य HUID शुरू करने के सरकार के फैसले से गहनों में तस्करी किए गए सोने के इस्तेमाल में 10 प्रतिशत की कमी आएगी। मालाबार गोल्ड एंड डायमंड्स के अध्यक्ष एम पी अहमद ने कहा, HUID को अनिवार्य किए जाने से सरकारी एजेंसियां टैक्स चोरी को प्रभावी ढंग से रोकने में सक्षम होंगी, जो इस क्षेत्र में चिंता का कारण रहा है। ये जूलरी रिटेल इंडस्ट्री को भी एक समान अवसर मुहैया कराएगा। सोर्स का उल्लेख नहीं होने से तस्करी व किए गए सोने का यूज करने पर जूलर गिरफ्त में आ सकता है। का सोना लगभग 150 टन हर साल ग्रे रूट से देश में आता है। मैं फिलहाल हॉलमार्किंग देश मानकों तहत जरूरी है कि सोने के ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स बिस हाई लोगो, प्योरिटी का ग्रेड और शुद्धता तथा जूलर का पहचान चिन्ह कित हो। प्योरिटी ग्रेड से गहने में सोने अप्रैल से सोने और सोने के गहनों की है के प्रतिशत का पता चलता है। मसलन 24 कैरेट सोना यानी 100 प्रतिशत शुद्ध, एक बिक्री के लिए केवल छह अंकों की।